Hello everyone, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करेंगे क्लास 6 का ही चैप्टर नंबर 5। तो बहुत अच्छे से रीडिंग मैंने आप लोगों को करवा दी थी, जिन बच्चों ने नहीं की है अभी भी कर लीजिए, क्योंकि उन सभी बच्चों के लिए जरूरी है कि rbse के किसी भी एग्जाम के लिए आप लोग राजस्थान का gk इग्नोर नहीं कर सकते। और यहाँ हम चैप्टर पढ़ते हैं और उसके हर एक पॉइंट को क्वेश्चन के फॉर्मेट में देखते हैं। तो चलिए देखते हैं आप लोगों ने कितने अच्छे से चैप्टर पढ़ा था और इनके आंसर जो है वो देने की कोशिश भी करेंगे। क्वेश्चन 1 है, राजस्थान की रियासतों में शासन, शासन संचालन के लिए केंद्रीय व्यवस्था के कौन-कौन से पदाधिकारी थे? तो यहाँ पर राजा था, मंत्री था, बख्शी था, खंजाची, परगना अधिकारी भी था। नेक्स्ट देखिए, राज्य की संपूर्ण शक्ति का केंद्र कौन था? तो राज्य की संपूर्ण शक्ति का केंद्र था राजा। राज्य की सबसे छोटी इकाई कौन सी थी? राज्य की सबसे छोटी इकाई कौन सी थी? तो वह थी ग्राम। तो जिन बच्चों ने कोर्स लिया हुआ है वो लोग तो फटाफट से इसका आंसर देंगे, क्योंकि मुझे पता है कि उन लोगों को पीडीएफ जो है वो मिल चुकी है और उन लोगों ने याद करना भी स्टार्ट कर दिया है। नेक्स्ट देखिए, ग्राम का प्रशासन कौन करता था? तो ग्राम का प्रशासन करता था ग्राम पंचायतें। राज्य में सेना को वेतन देना, सेना संबंधी कार्य की जिम्मेदारी किसकी होती थी? तो देखिए क्वेश्चन जो है इस तरीके का है, आपको बहुत आसान लग रहा होगा, लेकिन यही क्वेश्चन जो है वह बहुत ही डिफिकल्ट बन जाता है यदि ऑप्शन आ जाते हैं। तो राज्य में सेना को वेतन देना, सेना संबंधी कार्य की जिम्मेदारी किसकी होती थी? यह बख्शी की होती थी। खंजाची का क्या कार्य था? खंजाची का क्या कार्य था? तो बख्शी और खंजाची इनमें थोड़ा सा अंतर है, आप लोग याद रखिएगा। खंजाची का कार्य था आमदनी और खर्च के हिसाब को क्या करना, बैलेंस करना और बचत को सुरक्षित करके राजकोष को बढ़ाना। राजस्थान के मध्यकाल का संपूर्ण शासन तंत्र किस पर आधारित था? तो मध्यकाल का जो संपूर्ण शासन तंत्र था वह राजा और जागीरदारी व्यवस्था पर आधारित था। तो यहाँ पर पूछा गया है मध्यकाल का जो शासन व्यवस्था थी वह किस पर आधारित थी? राजा और जागीरदारी व्यवस्था पर। जागीरदार का मुख्य कार्य क्या था? तो जागीरदार का कार्य क्या था? जागीर की सुरक्षा करना और उसका संचालन करना। जिन बच्चों को क्वेश्चन के आंसर देने में बहुत परेशानी आ रही है तो प्लीज प्लीज अभी जाकर चैप्टर जो है वो पढ़िए, वरना अगर आप सेकंड ग्रेड की या फर्स्ट ग्रेड की तैयारी करने वाले हैं या आरएएस की भी तैयारी करने वाले हैं और आप इन क्वेश्चन के आंसर नहीं दे पा रहे हैं तो आप लोग अपनी जो है मजबूत कर लीजिए अभी से ही पढ़ाई, क्योंकि स्टार्टिंग से ही यदि जो बच्चा पढ़ाई करता है तो एंड में आकर उसको परेशानी नहीं होती है।
अंग्रेजी शासन की स्थापना के समय भारत प्रशासनिक दृष्टि से कितने भागों में विभाजित था? तो यह दो भागों में विभाजित था, एक ब्रिटिश प्रांत और दूसरा रियासती भारत। ठीक है, ब्रिटिश भारत और रियासती भारत। 1935 ईस्वी में भारत सरकार अधिनियम, जो कि बहुत बड़ा माना जाता है, 1935 का भारत सरकार का जो अधिनियम है, इसमें बहुत बड़े ही चेंज आए थे, तो यह लागू किया गया था 1 अप्रैल 1937 ईस्वी में। राजस्थान की प्रथम विधानसभा के लिए चुनाव कब हुए थे? राजस्थान की प्रथम विधानसभा के लिए चुनाव कब हुए थे? यह उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुए थे। तो प्रथम विधानसभा के लिए चुनाव हुए थे, तो यहाँ पर क्वेश्चन बिल्कुल बनता है कि यहाँ पर सबसे पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन होंगे? तो आंसर है टीकाराम पालीवाल। टीकाराम पालीवाल प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री कब बने? तो यहाँ पर उन्नीस सौ बावन में बने थे। तो इसी तरीके से इस चैप्टर में तो इस तरीके से इस चैप्टर में जितने भी प्रश्न थे सभी मैंने यहाँ निकाल लिए हैं और एक भी क्वेश्चन नहीं बचा है कि आप लोगों ने चैप्टर पढ़ लिया है और यहाँ पर क्वेश्चन के आंसर दे दिए हैं। इसका मतलब आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है और इस चैप्टर को हमने बहुत ही अच्छे से रीडिंग कर दिया है, यदि आपने इन क्वेश्चन 12 तक के आंसर सही दिए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और देखिए जो सेवन्थ क्लास हम लोग पढ़ रहे थे तो वो हम पढ़ेंगे। सबसे पहले सिक्स क्लास के क्वेश्चन आंसर हम कंप्लीट कर लेते हैं, क्योंकि कई बच्चे बार-बार बोल रहे थे मैम क्वेश्चन आंसर सीरीज जो है वह सिक्स क्लास की कंप्लीट करा दीजिए। तो पहले सिक्स की कंप्लीट होने के बाद सेवन्थ क्लास जो है चल रही थी, रीडिंग कर रहे थे हम लोग, तो उसे हम करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.